तो गाइस ये जो वीडियो शूट हो रही है Redmi Note 9 Pro Max और Poco X2 के फ्रंट कैमरा से हो रही है। तो गाइस जो Poco के X2 है उसमें आपको 20 मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा मिलता है, जबकि जो Redmi का Note 9 Pro Max है उसमें आपको 32 मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा मिलता है। तो यहाँ पर दोनों
दोनों ही फ्रंट कैम तो आपको दोनों ही स्मार्टफोन के फ्रंट कैमरा से वीडियो शूट हो रही है। तो यहाँ पर मैं आपको ऑडियो भी स्विच कर कर बता देता हूँ, तो आपको पता लग जाएगा किस किस स्मार्टफोन की जो ऑडियो आपको अच्छी देखने के लिए मिलती है। और मैं आपको थोड़ा भाग कर भी दिखा देता हूँ, जिससे आपको पता लग जाएगा कि आपको जो स्टेबलाइजेशन है वो किस स्मार्टफोन की देखने के लिए मिलती है। तो I hope कि आपको पता लग गया होगा।
अब ये जो मैंने फ़ोटो क्लिक की है वो दोनों स्मार्टफोन के फ्रंट कैमरा से क्लिक की हुई है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो। तो गाइस जब मैंने सेल्फी क्लिक की थी तब मैंने फेस ब्यूटी को ऑफ कर दिया था, तो आप देख सकते हो आपको किस तरह की क्वालिटी मिलती है। तो गाइस मैं आपको बता दूं कि जो पोको का X2 है उसने थोड़े कलर्स को बूस्टेड कर दिया है, जैसा कि आप देख सकते हो, जबकि जो Redmi का Note 9 Pro Max है उसने कलर्स को काफ़ी ज़्यादा मेंटेन किया हुआ है और जो एक्सपोजर लेवल है वो भी काफ़ी अच्छा देखने के लिए मिलता है। तो यहाँ पर Redmi Note 9 Pro Max की मुझे सेल्फी काफ़ी अच्छी लगी। तो गाइस उसके बाद आप नेक्स्ट सैम्पल में देख सकते हो, ये मैंने पोर्ट्रेट मोड में शॉट क्लिक किया है। तो वैसे इस पोर्ट्रेट मोड में भी आप देख सकते हो जो Poco X2 है उसने थोड़े कलर्स को बूस्टेड कर दिया है, जबकि जो Redmi का Note 9 Pro Max है उसमें आपको काफ़ी अच्छी क्वालिटी देखने के लिए मिलती है। बट ओवरऑल देखा जाए तो आप दोनों ही स्मार्टफोन से काफ़ी अच्छी सेल्फीज क्लिक कर सकते हो। तो गाइस आप नेक्स्ट सेल्फी शॉट्स में भी देख सकते हो जो मेरी शर्ट का कलर है वो थोड़ा चेंज कर दिया है पोको के X2 ने, जबकि जो Redmi का Note 9 Pro Max है उसने ओरिजिनल कलर रखा है जैसा शर्ट का कलर था। तो आपको Redmi के Note 9 Pro Max में अच्छी सेल्फीज मिल जाती है। तो उसके बाद आप पोर्ट्रेट सेल्फी शॉट्स भी देख सकते हो, यहाँ पर भी जो मेरा शर्ट का कलर है वो चेंज होकर देखने के लिए मिलता है पोको के X2 में। उसके बाद आप इंडोर सेल्फीज भी देख सकते हो, यहाँ पर आपको जो क्वालिटी है वो Redmi Note 9 Pro Max की अच्छी देखने के लिए मिलती है, डिटेलिंग भी आपको काफ़ी अच्छी दी गई है। उसके बाद आप बिना लाइट के सेल्फीज देख सकते हो, यहाँ पर आपको दोनों ही स्मार्टफोन की जो डिटेलिंग है वो इतनी अच्छी नहीं मिलती सेल्फी में, तो आप देख सकते हो। तो गाइस उसके बाद मैंने स्क्रीन फ्लैश ऑन कर कर दोनों ही स्मार्टफोन से सेल्फी क्लिक की थी, तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो डिटेलिंग है वो आपको पोको के X2 में काफ़ी अच्छी देखने के लिए मिलती है। तो गाइस आप देख सकते हो जो Redmi का Note 9 Pro Max है उसमें आपको थोड़ी वाइट सी फोटो देखने के लिए मिलती है, बट ओवरऑल पोको के X2 में आपको काफ़ी अच्छी फोटो देखने के लिए मिलती है। तो गाइस इन दोनों स्मार्टफोन से आप 960 फ्रेम पर सेकंड पर 720p पर स्लो मोशन वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। तो यहाँ पर मुझे डिटेलिंग है वो काफ़ी अच्छी लगी है Redmi के Note 9 Pro Max की, तो आप देख सकते हो। तो उसको हम बात करें इसके पीछे वाले कैमरास की, तो पोको का जो X2 है उसमें आपको क्वाड रियर कैमरा सेटअप देखने के लिए मिलता है, जहां पर आपको जो मेन कैमरा सेंसर दिया गया है वो 64 मेगापिक्सल का है, जहां पर आपको सोनी का IMX 686 का सेंसर मिलता है जो अपर्चर f1.89 पर बेस्ड है और ये आपको प्राइमरी कैमरा सेंसर मिलता है। और उसके साथ ही आपको 8 मेगापिक्सल का एक अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा मिलता है जो अपर्चर साइज f2.2 पर बेस्ड है, इससे आप काफ़ी अच्छे वाइड एंगल शॉट्स ले सकते हो। और उसके साथ ही आपको दो दो मेगापिक्सल के दो कैमराज मिलते हैं, एक मैक्रो सेंसर और एक डेप्थ सेंसर जो अपर्चर साइज f2.4 पर बेस्ड है। तो आपको कुल मिलाकर चार कैमराज मिलते हैं पोको के X2 में। तो गाइस रही बात Redmi के Note 9 Pro Max की, तो इसमें भी आपको क्वाड रियर कैमरा सेटअप मिलता है, जहां पर आपको 64 मेगापिक्सल का रियर कैमरा मिलता है, जिसमें आपको सैमसंग का GW1 वाला सेंसर दिया गया है और इसमें भी आपको अपर्चर साइज f1.89 का देखने के लिए मिलता है।
और इसमें भी आपको 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा मिलता है, जो अपर्चर साइज एफ टू पॉइंट टू पर बेस्ड है, जिससे आप काफ़ी अच्छे वाइड एंगल शॉट्स ले सकते हो। और उसके साथ ही आपको 5 मेगापिक्सल का एक मैक्रो सेंसर मिलता है, जिसकी मदद से आप काफ़ी अच्छे मैक्रो शॉट्स क्लिक कर सकते हो। 2 मेगापिक्सल का आपको डेप्थ शॉट्स क्लिक करने के लिए कैमरा मिलता है। तो इसमें भी आपको कुल मिलाकर चार कैमरास मिलते हैं।
ये जो वीडियो शूट हो रही है वो ten eighty P thirty frame per second पर शूट हो रही है। अगर आप फोर के पर शूट करते हो तो वहाँ पर आपको इलेक्ट्रॉनिक इमेज स्टेबलाइजेशन का सपोर्ट नहीं मिलता दोनों ही स्मार्टफोन में, जबकि अगर आप ten eighty P thirty frame per second पर शूट करते हो तो वहाँ पर आपको इलेक्ट्रॉनिक इमेज स्टेबलाइजेशन का सपोर्ट मिलता है। तो अब मैं आपको एक बार भाग कर भी दिखा देता हूँ और आपको पता लग जाएगा कि आपको कैसे
ई I S का सपोर्ट मिलता है। तो तो आप देख सकते हो किस स्मार्टफोन का आपको इलेक्ट्रॉनिक इमेज स्टेबलाइजेशन अच्छा मिलता है। और रही बात ऑटो फोकस की, तो यहाँ पर मैं फोकस कर कर देख लेता हूँ। तो गाइस यहाँ पर Poco X2 थोड़ा ज़्यादा फास्ट फोकस कर रहा है, तो आप देख सकते हो। Redmi Note 9 Pro Max थोड़ा स्ट्रगल करता है फोकस करने में, बट ये भी फोकस कर लेता है। तो आप देख सकते हो कुछ इस तरह से ये भी फोकस कर लेता है। और जो Poco X2 है वो थोड़ी जूम इन पिक्चर्स को शूट करता है, तो आप देख सकते हो।
काफ़ी ज़्यादा जूम हो गया है Poco X2 के कैमराज में, जबकि जो Redmi का Note 9 Pro Max है उसमें आपको थोड़ा बहुत जूम देखने के लिए मिलता है, इतना ज़्यादा नहीं मिलता। तो यहाँ पर थोड़ा बहुत सेंसर का फ़र्क हो सकता है।
ये जो मैंने फ़ोटो क्लिक की है वो दोनों स्मार्टफोन के रियर कैमरा से क्लिक की हुई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो पोको का X2 है उसने थोड़ा एक्सपोजर लेवल को हाई कर दिया है और आपको थोड़ी वाइट सी फोटो देखने के लिए मिलती है, जबकि जो Redmi का Note 9 Pro Max है उसने एक्सपोजर को काफ़ी ज़्यादा अच्छे से मेंटेन किया है और आपको काफ़ी अच्छी क्वालिटी के साथ पिक्चर्स देखने के लिए मिलती है। जो डिटेलिंग है वो भी आपको पोको के X2 में काफ़ी अच्छी देखने के लिए मिल रही है। तो वैसे Redmi का जो Note 9 Pro Max है वो काफ़ी अच्छी फोटोज़ तो क्लिक करता ही है, बट पोको के X2 में भी आपको जो डिटेलिंग है वो भी काफ़ी अच्छी मिलती है, बट थोड़ा सा एक्सपोजर लेवल हाई मिलता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो पोर्ट्रेट मोड शॉट्स है इसमें भी आपको थोड़ी डिटेलिंग देखने के लिए मिलती है और इसमें भी आपको जो फोटोज़ है वो भी काफ़ी अच्छी देखने के लिए मिलती है दोनों ही स्मार्टफोन में। बट अगर मुझे एक पिक करना हो तो मैं Redmi का Note 9 Pro Max को पिक करूँगा, क्योंकि उसमें भी आपको जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी मिलती है और जो एक्सपोजर लेवल है वो भी काफ़ी अच्छे से मेंटेन किया हुआ है। मैं इसलिए Poco X2 को सिलेक्ट नहीं किया क्योंकि उसने मेरी शर्ट का कलर है वो चेंज कर दिया है। तो उसके बाद आप वाइड एंगल शॉट्स देख सकते हो। यहाँ पर मैंने पोको के X2 से वाइड एंगल शॉट क्लिक किया है 8 मेगापिक्सल के कैमरा से। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो डिटेलिंग है वो आपको काफ़ी अच्छी मिल रही है पोको के X2 के वाइड एंगल कैमरा से। और रही बात Redmi के Note 9 Pro Max की, तो उसमें आप देख सकते हो जो एक्सपोजर लेवल है वो काफ़ी ज़्यादा डल हो चुका है और आपको इतनी ज़्यादा डिटेलिंग अच्छी देखने के लिए नहीं मिलती, जबकि पोको के X2 में आपको काफ़ी अच्छे ultra wide angle shots click कर सकते हो। और उसके बाद हम बात करें इसके मैक्रो शॉट्स की, तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने पोको के X2 से ये मैक्रो शॉट्स क्लिक किया है। आपको इसमें 2 मेगापिक्सल का एक मैक्रो कैमरा मिलता है, तो यहाँ पर आपको जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी मिलती है और जो डिटेलिंग है वो भी काफ़ी अच्छी देखने के लिए मिल रही है। और रही बात Redmi के Note 9 Pro Max की, तो यहाँ पर मुझे इतनी खास इसका मैक्रो शॉट्स नहीं लगा, बट फिर भी जो क्वालिटी है और जो डिटेलिंग है वो भी काफ़ी अच्छी देखने के लिए मिलती है। और हम बात करें 64 मेगापिक्सल के कैमरा मोड की, तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने Poco X2 के 64 मेगापिक्सल के कैमरा मोड से फोटो क्लिक की है। यहाँ पर मैंने जो फोकस किया था वो इस टेक्स्ट पर किया था, तो टेक्स्ट देख सकते हो काफ़ी अच्छे से विजिबल है।
जबकि यहाँ पर जो मैंने हिटाची पर भी फोकस किया था तो हिटाची की जो ब्रांडिंग है वो भी काफ़ी ज़्यादा विजिबल है। तो आपको काफ़ी अच्छी क्वालिटी के साथ 64 मेगापिक्सल के शॉट्स मिलते हैं पोको के X2 में। जबकि Redmi के Note 9 Pro Max में भी मैंने सेम फोटो क्लिक की थी, जबकि यहाँ पर जो टेक्स्ट है वो आपको थोड़े मिस देखने के लिए मिलते हैं। इतनी अच्छी क्वालिटी के साथ आपको जो टेक्स्ट है वो नहीं मिल रहा है। जबकि हिटाची पर जो मैंने फोकस किया था उसकी जो डिटेलिंग है वो काफ़ी अच्छी देखने के लिए मिलती है। बट ओवरऑल देखा जाए तो आपको इतनी खास क्वालिटी नहीं मिलती 64 मेगापिक्सल के कैमरा मोड में, जो आपको Redmi के Note 9 Pro Max में देखने के लिए मिलता है। तो गाइस रही बात इसके इंडोर शॉट्स की, तो यहाँ पर आप देख सकते हो इंडोर शॉट्स में आपको काफ़ी अच्छी क्वालिटी मिलती है दोनों ही स्मार्टफोन्स में। जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है और जो डिटेलिंग है वो भी काफ़ी अच्छी देखने के लिए मिलती है दोनों ही स्मार्टफोन में। इनफैक्ट जो एक्सपोजर लेवल है वो भी काफ़ी अच्छे से मेंटेन किया हुआ है दोनों ही स्मार्टफोन ने। और रही बात इसके लो लाइट शॉट्स की, तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने एक साइड Redmi के Note 9 Pro Max से शॉट लिया है और एक साइड मैंने Poco के X2 से लिया है। तो आपको जो डिटेलिंग है वो Redmi के Note 9 Pro Max में अच्छी देखने के लिए मिलती है।
उसके बाद आप नेक्स्ट सैंपल में भी देख सकते हो, ये भी जो मैंने फोटो है वो इंडोर ली गई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो डिटेलिंग है वो आपको Redmi के Note 9 Pro Max में अच्छी देखने के लिए मिलती है। इनफैक्ट जो आपको टेक्स्ट लिखा हुआ है फोटो में वो भी काफ़ी अच्छे से विजिबल है Redmi के Note 9 Pro Max में। तो देखा जाए तो आपको Redmi के Note 9 Pro Max में काफ़ी अच्छी क्वालिटी के साथ फोटोज़ देखने के लिए मिलती है। तो गाइस अब बारी आती है कि कौन से स्मार्टफोन का जो कैमरा है वो आपको अच्छा देखने के लिए मिलता है। तो यहाँ पर मैं बता दूँ कि जो Redmi का Note 9 Pro Max है उसमें आपको जो कैमरा क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी देखने के लिए मिलती है। इनफैक्ट जो फोटोज़ वो क्लिक करता है वो काफ़ी अच्छे से क्लिक करता है और काफ़ी अच्छा नेचुरल कलर देखने के लिए मिलता है। जबकि जो पोको का X2 है वो थोड़ा बूस्टेड कलर कर देता है। बट ओवरऑल देखा जाए तो पोको का X2 भी काफ़ी अच्छी फोटोज़ क्लिक करता है। बट फिर भी मुझे Redmi के Note 9 Pro Max का कैमरा अच्छा लगा है। काफ़ी अच्छी नेचुरल फोटो आप पोको के X2 के साथ क्लिक नहीं कर सकते, जबकि जो Redmi का Note 9 Pro Max है उससे आप काफ़ी अच्छी नेचुरल फोटो क्लिक कर सकते हो। तो गाइस पोको का जो X2 का कैमरा है वो काफ़ी अच्छा हो सकता है। अगर पोको थोड़ा कैमरा में अपडेट दे दे या थोड़े बूस्टेड कलर को कम कर दे तो उसका जो कैमरा होगा वो काफ़ी अच्छा हो सकता है। तो गाइज़ आज की वीडियो यहीं पर ख़त्म होती है। अगर आपका कोई सुझाव हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। तो गाइज़ I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए और साथ ही बेल को दबा दीजिए ताकि आप आने वाले अपडेट्स को मिस ना करें। Thank you.